कि हैं आप सब आई होग कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आज से मैं तुम्हें पढ़ाने वाला हूं फिजिक्स ऑफ क्लास 10 ठीक है यह स्टुडेंट तो आज से हम स्टार्ट करेंगे फिजिक्स का पहला चैप्टर यानि कि तुम्हारी साइंस का फॉर्थ चैप्टर इस लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रेक्शन ठीक है स्टुडेंट तो इससे पहले मैं तुमको थोड़ा और लाइट के बारे में बताओं बहुत अच्छे से समझाओं क्या होती है लाइट सारा इंट्रोडक्शन करें हम एक सवाल मेरे मन में आ रहा है जिसका जवाब क्या तुम्हें देना है कमेंट पॉक्स में अगर पता है तो और नहीं पता है तो फिर फूरा देखना है लास्ट तक मैं खुद तुम्हें बताने वाला हो कि क्या होगा वारे में पढ़ने वाले तुम्हें पता लग गया है तुमने देखा वीडियो का सबसे बड़ा और सबसे पहला सवाल जब आता है हमारे पास जब हम लाइट चैप्टर स्टार्ट करते हैं अपना तो सबसे पहला जो कुश्चन होता है डियर स्टुडेंट बाट एज लाइट यह मिलिए डॉलर कुश्चन है इसमें बहुत सारी क्यूरियोसिटी है हम जब से इस अर्थ पर आये हैं जबसे हमारा बर्त हुआ है जबसे हम इस दुनिया को देखा है आमने लाइट का उसमें बहुत बदा रोल है। जैसे हम उब्झे निखने के लिए लिए को हैं तो किन दो चीजों की ज़रूरत है हमें जरूरत है कि हमारी आखें हों obviously और अगर नहीं तो पी नहीं दिखाई देगा और हमें ज़रूरत है light की because जैसे कि तुम रूम पर होते हों तुम ने क्या किया switch off कर दिया light का तो तुम्हें कुछ भी नहीं देखाई देगा unless तुम्हारी विंडो से sunlight ना रही हो वो भी एक light ठीक है अगर कोई light का source ना हुआ पर तो तुम्हें कुछ भी नहीं देखाई देगा that means to view or to observe anything you need light that's why the chapter is here light reflection and reflection तो तुम्हें बताने वाला था कि light है क्या what is light सबसे बड़ा question dear student अगर टेक्निकली बात करें टेक्निकली अगर हम light के बारे में सोचें कि light basically क्या होता है तो light is a form of energy अब ध्यान से सुना विल वर्ड को light is a form of energy ठीक है light is a form of energy अब यह energy क्या है और यह कहां से generate होती है यह सारी चीजे है एक तुम्हें वर्ड सुना होगा नहीं सुना होगा तो कोई टेंशन नहीं है electromagnetic wave ठीक क्या वर्ड में बने बोला electromagnetic wave थोड़ा नाम बड़ा सा लग रहा है पहली बार सुना होगा तो अजीब लगेगा लेकिन दर्री की ज़ुरत नहीं है जो भी हमारी light है this is an example of electromagnetic wave electromagnetic wave नाम का कोई चीज होती है जिसका एक्जांपल हमारा क्या है light x का एक्जांपल है अब मैं तुम्हें बताओं कि electromagnetic जो वेव है इसकी कई पार्ट होते है spectrum होता है अलग-अलग wavelength होती है उन पार्ट की अगर हम wavelength के decreasing order में उन पार्ट को लिखें तो मैं जैसे मैं लिखना शुरू करता हूं radio waves ठीक है microwaves इंफ्रावेब्स इंफ्रारेड वेब्स एंड हेर कम्स अबर इंपोर्टेंट वीजिबल लाइट वीजिबल लाइट वीजिबल लाइट यूवी रेस एक्स रेस सुना होगा तुमने एक्स रेस ठीक है medical में कई बार hospitals हम जाते है एक्स रेस एंड गामा रेस यह अलग अलग टाइप की रेस हैं लेकिन these are all are example of electromagnetic wave समझ में आ ली बाग तो Electromagnetic waves का ऐच्छोटासा इस्था हिस्सा छोटासा पार्ट जो कि होता है विजिबल लाइट जो कि हमें दिखाई देता है ना तहमें radio wave देखाई देती है ना ही microwave दे देती नहीं इंफ्रारेड नहीं यूवी रेस नहीं एक्स रेस नहीं गामा रेस यह कुछ भी नहीं दिखाई देता है हमें सिर्फ कौन सा पार्ट दिखाई देता है इलेक्ट्रमेटिक वेब का विजिबल लाइट तो अभी समझ में आ रहा है एक टेक्निकल अंटर मैंने तुमको इलेक्ट्रमेटिक वेब्स होती है वेब्स का अलग-अलग क्या होता है वेवलेंग्थ होता है ठीक है वेवलेंग्थ होता है और इस वेवलेंथ के अकॉर्डिंग जो हमारा विजिबल लाइट है अगर हम डिक्रीजिंग और बना है सबसे ज्यादा वेवलेंथ होता है रे वाट मैंने शुरू किया था कि हम कैसे देख पाते हैं यह तो बात में कर ली दिए कि अब वी यह दिए स्टुडेट हम बहुत सारे इसे वेनोमेना जो देख पाते हैं जैसे तुमने अभी रेनि सीजन चलरा है बरसाथ हो रही जानों तरब तो तुमने देखा होगा rainbow होता है rainbow होता है साथ colors दिखाई देते हो seven colors अलगलग अगर हम जनरली किसी light को sunlight को जनरली देखते हैं तो मैं किस color की दिखाई जी वाइट लाइट थोड़ी yellowish type में white light ठीक है लेकिन जब रेन हो रही हो थी तो एक particular जगह पर location में हमें seven colors दिखाई देते हैं what does it mean this means that white light contains all seven colors जिनको हम विब गियोर के नाम से भी जानते हैं ठीक है विब गियोर मतलब violet indigo blue green yellow orange and red ये seven colors हमारे पास होते हैं किसके अंदर white light के अंदर ठीक है èn bright light के इंदर आप 7 color होते हैं कोई object तो हमें need cobbbgeq green दिखाई देता कोई object white दिखाई देता और black दिखाई देता बहुत सारे albo colors दिखाई देते हैं में दुनिया में ठीक है जैसे मेरी concern वाइट है तो यह white क्यों है ग्राइट का और उस ऑबजेक्ट है को जैसे किसी चीज का क्लर अगर हम ब्लैक देख रहे हैं या किसी क्लब चीज का अगर उसके पीछे फिनोमेना है फिनोमेना है कि वो जो हमारे पास ऑबजेक्ट है वाइट लाइट, seven colors, कोई भी white light होगी, जैसे tube light की light, bulb की light, sun light की light, यह all are white light, उसमें कितने colors होगी, seven colors होगी, अब जब यह white light, किसी object की उपर पढ़ेगी, जैसे मैंने यहाँ पर बना एक object, ऐसे white light आई उस पर, और white light ने क्या किया, reflect होगी, यह सारे phenomenon हम पढ़ेगे, कैसे reflection हो होगी, और reflect होने पर क्या होता है dear students, seven colors की जब अलग-अलग bay blank पर यह white light आ रही होती है, तो जो object होता है, जो किसी एक color का हमें दिखाई देता है, यह जो reflected part है, जो reflect होके निकलती है, उस सिर्फ एक ही color की होती है, जैसे मैंने कहा कि यह black दिख रहा है, या अभी के लिए ले और reflect होकर कहा गया, हमारी eye पर, ठीक है, जहां से हम देख पा रहे है, enable हो रहे हैं जहां से हम देखने के लिए, यानि कि जो color की ray बापस आएगी reflect होके, वही चीज हमें दिखाई देगी, ठीक है, अब तुम गोगे, सर इसमें black तो कहीं हैं नहीं, कहीं-कही object black भी दिखाई लिया, जैसे मैंने कहा, यहां पर कोई object है, ठीक है, यहां पर कोई object है, और यहां पर हमने क्या गाला, white light, white light, यहां पर भी white light, वहां पर तो एक ray क्या हो गई थी, reflect हो गई थी, जो कि कौन से color गी थी, blue color गी, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, कि यह जो material है, जो object हो इस तरी कि वो सारा का सारा रेज एब्जॉर्ब कर ले रहा है और जब ऐसा हो जाता है कि कोई भी यहां से रिफ्लेक्ट नहीं हो पारी कोई भी रे किसी भी color की reflect नहीं कर पा रहा हो तो जब कोई color नहीं reflect होता है तब हम बोलते हैं कि वो object हमको कैसे देखेगा black color का ठीक है black color का समझगा आपी बात इसी तरीके से कोई object white कैसे दिखता है जैसे whiteboard white तो दिख रहा है अगर हमको इन साथो color में इसे कुछ reflect होगा तो वो दिखाई देगा कोई color reflect नहीं होगा तो black दिखाई देगा और अगर साथो color reflect हो जाए मतलब कि कोई object ऐसा हो जैसे कि यह whiteboard है इसकी ऐसी property है कि यह light से जो white light जो है हमारे पास white light के seven colors जो है seven colors reflect कर यानि कि यह कैसा देखेगा white देखेगा so this is explanation of how do we see colors कैसे colors दिखते है different colors कैसे दिखते है और हमको दिखता कैसे अब बात आती है कि दिखता कैसे जब यह reflect हो जाती है यह करती है हमारे कहां पर आखों पर आइस पर और आइस पर जो रेज पढ़ती है हमें वहीं दिखाई देखता यानि कि मालूब कोई object हम देख पा रहे हैं जैसे मैंने कहा कि जैसे कोई cricketer है खेल रहा ठीक है पिछ पर खड़ा हुए अगर वो बॉल को देख पा रहा है बॉल देखाई देगी तो बहुत बैट पर लगेगे नहीं ठीक है अगर वो बॉल देख पा रहा है इसका मतलब क्या है कि जो sunlight है जो ray है जो light का source है वहाँ पर उसकी rays कहां पर पढ़ रही है और बॉल से टकरा कर reflect हो रही है और reflect होके कहां पर जा रही है किर केटर की eyes पर तब ही वो देख पा रहा है कि बॉल है समझ में आ रहा है अगर ऐसा हो जाए कि किसी object पर raise ना पढ़े या पढ़के वापस ना आए हमारी आंकों में तो वो object हमें नहीं दिखाई देगा अगरे में क्या हो जाता है कि किसी object पर कोई light का रही नहीं रहा होता है तो टकरा के वापस कैसे आएगा नहीं आ सकता ठीक है not possible ना है हमारे surrounding में बहुत सारे ऐसे object हैं जो अलग अलग properties रखते हैं basically मैं दो टाइप के object की बात करूँगा लाइट के context में दो टाइप की object की बात करूँगा एट तो ऐसे object जो की खुद से light को emit करते हैं मतलब light को निकालते हैं अपने बाद अपने से source of light कह सकते हैं ठीक है तो type of object पढ़ रहे हैं type of object ठीक है दो टाइप की object होते हैं one is luminous object luminous object and second is non luminous object अब बताता हूं मैं क्या होते हैं यह luminous और non luminous object ऐसे object जो खुद ही light को emit करते हैं source of light होते हैं ऐसे objects को हम बोलते हैं luminous object कौन सा example है तो पुछोगे सर ऐसा कौन सा object है luminous object बहुत सारे object है sun, stars, moon, bulb, cfl बहुत सारे हम ऐसे objects के देखते हैं जिनसे light हमको emit हो ही डिखती है उन सारे object को क्या बोलेंगे luminous object बोलेंगे second non luminous object वो सारे object जो खुद से light को emit नहीं करते हैं जैसे मैं कोई light emit नहीं करता हो ठीक है जैसे यह marker कोई light emit नहीं करता है तो यह सारे object प्लास्टेक, wood, glass इस तरीके के जो light को emit खुद से नहीं करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं non luminous object clear है मेरी बात ठीक है next next जो चीज आती है light के बारे बात तो यह object की बात होगे कैसा behavior है इसका तभी तो इससे दोस्ती की जाए वरना तो फिर बेकार अच्छा nature match नहीं करेगा तो मज़ा नहीं आएगा तो जो light का nature है वो भी हम study करेंगे nature of light nature of light dear student जो behavior of light या nature of light है यह two types से होता है हम सब का nature ही की तरीके का होता है नहीं कभी कभी दो तरीके कभी होता है अलग लग लगों के लिए अलग लग नहीं जो light है इसका दो टाइप का nature होता है one is particle nature particle nature and second is wave nature second is wave nature basically dear student हुआ क्या जब light का हमारे पास research चलता है scientist लोग discovery कर रहे होते हैं तो हमने वहाँ पर देखा कि particle nature light का उन्होंने scientist ने क्या discoveries की invention क्या कि light जो है हमारे पास वह particle nature particle nature मतलब ऐसा उन्होंने बता है कि जो light है basically उसमें क्या energy के छोटे चोटे bundles है उनको हम क्या बोलते हैं उनको बोलते हैं photons यह नाम याद रखना काम आएगा आगे जब तुम 1112 में पहुंच जाओगे particle nature का मतलब होता है कि light is having lots of millions of numbers of photons ठीक है photons हो ले तो bundle of energy ठीक क्योंकि हमने पहले definition में लिखा हुआ है कि light क्या है is a form of energy तो यह नहीं सिर्फ photons होते हैं जो कि क्या होते हैं bundle of energy होते हैं ठीक तो बहुत सारे photons से constitute होता है हमारा light और हमने क्या हो गया particle nature है फिर क्या हुआ हुआ आगे scientist आते गए नहीं नहीं discoveries होती गई नहीं चीजें खोजी गई नहीं नहीं explanation लाए गए तो वहाँ पर पता चला कि light जो है ऐसा wave भी behave करती है वेव सांचते हो ना इस तरीके से ऐसा wave भी behave करती है फिर बात आई कि कौन सा nature माना जाए कई type के scientist थे यह जो wave nature दिया था उन scientist का नाम था हाई गेन थीक है हाई गेन इन्होंने दिया तो कई type के scientist थे सबने अपनी इपनी theories दी जब लडाई हो गई यहां पर मुद्धा ठन किया कि कौन सा nature माने पहले तो कहा गया कि particle nature ने चाहे तो क्या करना यह जाए तुम भी खुज और तुम भी खुज रो उने मतलब क्यों परती कि नेचर भी है और wave नेचर होती है उस टाइपे नेचर को हम यूज कर लेते हैं जहां पर मतलब जहां पर मतलब जिस तरह के explanation की हमें जहुरत होती है अगर हम बात करेंगे shadows की या reflection की अलग-अलग की तो हम बात कर सकते हैं पार्टिकल नेचर की और जहां आप आ गया है जो मैंने तुम से question पूछा था उसका answer देने का तो मैंने तुम से question पूछा था कि light का velocity क्या होता है light का velocity होता है air और vacuum में 3 into 10 to the power 8 meter per second this is the answer जितने लोगों ने किया है बिल्कुल correct किया यह answer कितने लोगों ने किया अगर जो यह तुमने यह answer दिए ठीक है चलो फिर lecture खतम करने का time आ गया है अगले lecture मिलते हैं आना जरूर देखने lecture no.2 लेकर आओना मैं तुमारे लिए physics का और सबसे बड़ी बात आपको अगर पढ़ाई में कोई भी डाउट आ रहा है physics पढ़ते होगे chemistry पढ़ते होगे बायो पढ़ते होगे ठीक है अलग-अलग subjects होगे तुमारे तो कोई भी पढ़ने मगर डाउट आ रहा है तो यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा एप है snap solve उसका link description में मिल जाएगा तुम download कर सकते हूँ वहाँ पर अपने डाउट भेजो के तुम्हें solution मिल जाएगा ठीक है तो फिर मिलते हैं टाडा टेक केर बाए बाए